ऐसा नहीं है कि हमारा ये laxmikant का फर्स्ट लेक्चर है। इनफैक्ट हमने laxmikant और उससे कुछ ऊपर की चीज़ें एक्स्ट्रा वैल्यू ऐड करके, मतलब जिसमें gs2 की पूरी प्रिपरेशन हो जाए मेंस और prelims की, ऐसा हमने कोर्स देखिए काफ़ी पहले ही शुरू कर दिया था। हमारे इसमें कम से कम पाँच छः लेक्चर आ चुके हैं, कुछ छोटे हैं कुछ बड़े हैं। जैसे आपका पहला वाला जो history of the Indian constitution है वो पूरा कंप्लीट है, दो लेक्चर में आया हुआ है। अब इसी चीज़ को हम लोग आगे बढ़ा रहे हैं, लेकिन नए तरीके से बढ़ा रहे हैं। यहाँ पे मैं आपको सारी चीज़ें पावर पॉइंट पे पढ़ाऊँगा। अब इसका भी एक फॉर्मेट है, नोट्स बनाने में दिक्कत हो रही थी तो हमने ये किया है कि अब आप अपने स्क्रीन पे, अगर मैं एक एग्जांपल आपको दिखाऊं, देखिए आपके स्क्रीन पे जो आप इधर लेफ्ट हाफ में देख रहे हो ये laxmikant का है, ठीक है, पूरा है, कंप्लीट है। और जो राइट हाफ में देख रहे हो वो मेरे जो हैं नोट्स हैं। क्या है कि मेरे नोट्स में कई चीज़ें तो ओवरलैपिंग हैं laxmikant से, सही बात है, लेकिन कई चीज़ें ऐसी हैं जो laxmikant से एक्स्ट्रा हैं, जिनको पढ़ने के बाद आपको laxmikant को बार बार रिवाइज नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि आपके कॉन्सेप्ट जो हैं बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। तो ये जो है कंप्लीट नोट्स बने हुए हैं आपके मेंस के लिए, prelims के लिए, सबके लिए। और ऐसे ऐसे हम जो है आगे करते जाएंगे और इस चीज़ को पूरा कंप्लीट करते जाएंगे gs2 को। नेक्स्ट क्वेश्चन ये उठता है कि आपको कैसे पढ़ना है। देखिए मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, लेफ्ट साइड में laxmikant है, वो तो आपके पास भी है, कंप्लीट है, आपको यहीं से पढ़ना है, कोई दिक्कत नहीं। राइट साइड में क्या है कि ओवरलैपिंग चीज़ें हैं, तो नोट्स बनाने में बहुत मेहनत पड़ती है, तो मैंने यहाँ पे उसके जो पिक्चर्स डाल दिए हैं। तो जहाँ भी मैं उसको हाईलाइट करूँगा, अंडरलाइन करूँगा, यहाँ पे कुछ बताऊँगा, तभी आपकी नज़र जो है राइट साइड में जानी चाहिए, अदरवाइज आप राइट साइड में मत देखिए, क्योंकि मुझे पता है कि वहाँ मुझे क्या पढ़ाना क्या छोड़ना है। तो यही प्रोसेस रहेगा। अब नेक्स्ट बात ये उठती है कि इसका नोट्स कहाँ मिलेगा। इसका नोट्स देखिए हर पेज के लास्ट में नीचे हमारे चैनल का देखिए टिप्स फॉर UPSC लिखा हुआ है, या upsc psc corridor बोलते हैं। हमारा ये लिंक जो है, जो हैंडल है, वो टिप्स फॉर UPSC है। टेलीग्राम का चैनल आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ ये पीडीएफ के फॉर्मेट में या पीपीटी के फॉर्मेट में कैसे भी आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा लेक्चर के अराउंड। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन उठता है कि बीच में इतने सारे चैप्टर थे तो वो डायरेक्टली जो है पार्लियामेंट के इस चैप्टर में क्यों चले गए, डिवाइसेज ऑफ पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स। ये इसलिए चले गए क्योंकि prelims आ रहा है, नज़दीक है, बहुत सारा ऑलरेडी लोड है हमारे पास, तो वो लोड भी कंप्लीट करना है। हिस्ट्री भी करा रहा हूँ मैं तमिलनाडु से, तो वो हमारी प्रायोरिटी है। अब laxmikant में हम क्या कर रहे हैं कि जो laxmikant के अंदर प्रायोरिटी है, जैसे पार्लियामेंट का चैप्टर हो गया और पंचायती राज इंस्टीट्यूशन हो गया, वो आप लोगों ने वोट करके बोला कि वो आपको मोस्ट डिफिकल्ट लगते हैं, तो वो करने की ज़रूरत है। तो हम जो है इसी चैप्टर पे फोकस रखेंगे, पहले पार्लियामेंट पे और पंचायती राज पे। अगर वो हो जाए तो हम आगे नए चैप्टर्स में बढ़ेंगे। अब पार्लियामेंट के अंदर देखिए बिल पास करना और जो मनी बिल है, फाइनेंस बिल है, ऐसी सारी चीज़ें बहुत कंफ्यूजिंग हैं। और दूसरा कंफ्यूजिंग है कि पार्लियामेंट में जो डिवाइसेज ऑफ पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग होते हैं, motion, resolution, call of attention, इतनी सारी जो चीज़ें हैं वो बहुत कंफ्यूजिंग होती हैं। तो हमने इसी पे सबसे पहले फोकस किया है। जो डिफिकल्ट टॉपिक है और इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका डिवाइसेज ऑफ पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स, यही आज हमारा चैप्टर है।
इस लेक्चर में हम लोग ये सारे टॉपिक कवर करेंगे। सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन आवर देखेंगे क्या होता है। क्वेश्चन आवर के बाद जो एक गैप होता है छोटा सा, उसमें जीरो आवर होता है, वो देखेंगे क्या होता है, उसकी ओरिजिन क्या है। क्वेश्चन आवर की भी ओरिजिन देखेंगे। मोशंस जो सबसे डिफिकल्ट टॉपिक है यहाँ पे कि कितने टाइप के मोशन होते हैं। This is not about human emotion, this is not about earth और मून मोशन और loose motion, this is parliamentary motion, right. Legislative procedure है। पॉइंट ऑफ ऑर्डर क्या होता है, है ना, ये देखेंगे अलग से। फिर पार्लियामेंट में कुछ डिस्कशन होते हैं, half hour discussion, half an hour discussion and short duration discussion, ये देखेंगे। उनके बीच में डिफरेंसेस भी समझेंगे। फिर स्पेशल मेंशन एक चीज़ होती है वो देख के लास्ट में ये देखेंगे कि जो मोशन वगैरह तो ठीक है, ये रिजोल्यूशन क्या होता है। तो ये सारे जो हमारे यहाँ पे टॉपिक हैं इस लेक्चर में। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम क्वेश्चन आवर की, प्रश्न पूछने की। आप मेरे से क्वेश्चन मत करिए, पार्लियामेंट के क्वेश्चन आवर की बात हो रही है। ये देखिए, पार्लियामेंट जब सुबह सुबह लगती है, जब सब लोग आते हैं वहाँ पे कि चलो पार्लियामेंट में बैठा जाए, तो शुरुआत जो है चाय नाश्ते से ना होकर क्वेश्चन आवर से होती है, है ना। उनके लिए भी डिफिकल्ट, हमारे लिए भी डिफिकल्ट कि क्वेश्चन ही आंसर सबसे पहले सुनो। राज्यसभा इस पे जो है डेली अपना प्रोग्राम भी बनाता है, राज्यसभा टीवी। ओके, देखिए ये शुरुआत होती है सुबह के ग्यारह बजे से। देखिए क्वेश्चन आवर कितने बजे शुरू होता है, देखिए अब मैं इधर हाईलाइट कर रहा हूँ, है ना, क्योंकि यहाँ पे इलेवन ए एम नहीं लिखा हुआ, तो आपको जो है laxmikant में यहाँ पे इलेवन ए एम नहीं लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ मेरे नोट्स में है। ग्यारह बजे सुबह इसकी शुरुआत होती है, एक घंटे तक चलता है ये क्वेश्चन आवर, है ना। इसमें पार्लियामेंटेरियंस को राइट है कि वो जो क्वेश्चन कर सकते हैं मिनिस्टर वगैरह को, है ना। अब यहाँ पे जब लेफ्ट साइड में आप देखेंगे तो laxmikant में आपको नहीं पता चलेगा, लेकिन लीगली इसको क्या बोलते हैं, ये जो राइट है पार्लियामेंटेरियंस के कि आप क्वेश्चन कर सकते हैं मिनिस्टर वगैरह को, तो उस राइट को क्या बोलते हैं, उस राइट को राइट ऑफ इंटरपेलेशन बोलते हैं। राइट ऑफ इंटरपेलेशन इंडिया में कैसे आया है ये भी यहाँ पे दिया हुआ है। इंडियन काउंसिल एक्ट जो था ब्रिटिश टाइम पे 1892 में, उसके थ्रू आपके पार्लियामेंट में राइट ऑफ इंटरपेलेशन या फिर क्वेश्चन आवर आया है। अब हम तो गांव वाले लोग हैं, हम पहले यहीं पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई इंटरपेलेशन क्या होता है। इंटरपेलेशन का मतलब इंग्लिश में क्वेश्चन करना होता है, ठीक है। तो राइट ऑफ इंटरपेलेशन कब आया था, इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 से आया था। नेक्स्ट जो थिंग है, अगेन यहाँ पे laxmikant में नहीं दी हुई है, मैं आपको बता रहा हूँ, ये हर दिन नहीं होता। जैसे मान लीजिए जिस दिन बजट प्रेजेंट किया जा रहा उस दिन आपका क्वेश्चन आवर नहीं होता। मान लीजिए फर्स्ट जो आपका सेशन लगता है, हर किसी सेशन में जो फर्स्ट डे होता है, या, या फिर आपका जो मान लीजिए कि लोकसभा नहीं आई है तो उस टाइम पे प्रेसिडेंट एड्रेस करते हैं। जिस दिन प्रेसिडेंट एड्रेस करते हैं आपके संसद को, पार्लियामेंट को, उस दिन आपका ये क्वेश्चन आवर नहीं होता है। मान लीजिए किसी हॉलीडे में, किसी छुट्टी के दिन में पार्लियामेंट लगी हुई है, बैठ रही है किसी काम के लिए, तो उस दिन भी ये नहीं ऑर्गेनाइज होगा क्वेश्चन आवर, क्योंकि इंपॉर्टेंट डेज है, इस दिन क्वेश्चन आवर नहीं किए जाते। और मान लीजिए कि पार्लियामेंट जो है किसी कारण से पार्लियामेंट का सेशन जो एक्सटेंड किया गया कि पाँच मार्च को खत्म होना था, मान लीजिए फॉर एग्जांपल एक ले लीजिए रैंडम, अब दस मार्च तक चलाते हैं, कुछ स्पेसिफिक पर्पस है, मान लीजिए कुछ वार हो गया, कुछ फाइनेंशियल क्राइसिस हो गई, कुछ एजेंडा है, ऐसे जो स्पेशल एक्सटेंशन होते हैं पार्लियामेंट के सेशन के, उस टाइम पे क्वेश्चन आवर नहीं होता है। ये चीज़ें आपको laxmikant में नहीं मिलेगी, इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज़ थी। वही चीज़ laxmikant में बता रहे हैं, पहला जो घंटा होता है पार्लियामेंट का, ये बताने कब से स्टार्ट होता है, इलेवन ए एम से स्टार्ट होता है।
इस टाइम पे जो आपके मेंबर्स हैं वो क्वेश्चन करते हैं किससे, मिनिस्टर से। और यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है, usually give answers, they usually give answers. तो यहाँ पे ये सवाल उठता है कि क्या वो डिनाई कर सकते हैं आंसर करना? हाँ, डिनाई कर सकते हैं, यहाँ पे इन्होंने नहीं समझा है, लेकिन मैं आपको नोट से समझाऊंगा कि कैसे डिनाई कर सकते हैं। क्वेश्चन जो होते हैं यहाँ पे थ्री काइंड्स के लिखे हुए हैं, ऐसे चार काइंड के होते हैं, मैं आपको बताऊंगा कैसे। पहला जो क्वेश्चन होता है वो स्टार्ड होता है। स्टार्ट कैसे, उस पर एक देखिए एस्टेरिस्क मार्क्स मार्क लगा होता है, ठीक है। अनस्टार्ड जिसमें कोई ऐसा मार्क नहीं होता, ठीक है। और तीसरा होता है शॉर्ट नोटिस। तो चलिए इनके डिस्कशन करते हैं। अब सबसे पहले सुनिए कि स्टार्ट क्वेश्चन क्या होते हैं। पहले मैंने आपको बताया इसको कैसे मतलब आइडेंटिफाई किया जाता है। एक स्टार लगा होता है, एस्टेरिस्क लगा होता है, ठीक है। एस्टेरिस्क कैसे उच्चारण करते हैं मुझे पता नहीं, आप इंग्लिश मीडियम वाले बताओ। एस्टेरिस्क पता नहीं, एस्टेरिस्क, ठीक है। तो ये जो एस्टेरिस्क लगा होता है तो वही स्टार्ट क्वेश्चन होता है। ये, ये लेकिन ये तो टेक्निकल बात हुई है ना कि ठीक है तारा लगा दिया, सामने सितारा लगा दिया। मीनिंग क्या है इसका? इसका ये मीनिंग है कि अगर ऐसा क्वेश्चन किसी मिनिस्टर से पूछा जाए तो ये एक्सपेक्टेड है। यहाँ लिखा हुआ है कि requires an oral oral answer. No, not requires, but it is not necessary that minister will give an answer, but anyway it is expected that when a starred question is presented to a minister he is suppose to reply orally. मुंह से जवाब देना। और कहाँ से जवाब दे सकते हैं मुंह के अलावा बताइए? एनीवे मुंह से जवाब देना है, और अगर मुंह से जवाब दिया तो बहस होगी, दूसरा सप्लीमेंट्री क्वेश्चन फॉलो कर सकता है। तो ये डिफिकल्ट क्वेश्चन होता है किसी के लिए, है ना। आप खुद सोचो तो कोई भी जो इंसान होगा पार्लियामेंट में वो कैसा क्वेश्चन पूछा पूछना चाहेगा, स्टार्ट या अनस्टार्ट? ऑब्वियसली वो स्टार्ट वाला पूछना चाहेगा ताकि बहस हो सके। तो इसके लिए कैसे डिसाइड होता है? लॉटरी लगती है वहाँ पे कि स्टार्ट बनेगा कि अनस्टार्ट बनेगा, लॉटरी से डिसाइड होता है। दूसरी बात कि इनके लिए डेली एक लिस्ट बनाई जाती है, यहाँ पे मैं बताऊंगा, उसको बोलते हैं ग्रीन पेपर लिस्ट। जो स्टार्ट क्वेश्चन है उनकी डेली एक लिस्टिंग बनाई जाती है लॉटरी के बाद, और वो जो लॉटरी के बाद लिस्टिंग बनाई जाती है स्टार्ट क्वेश्चन की, उसको बोलते हैं ग्रीन पेपर लिस्ट, ठीक है। ये एवरी डे हर दिन बनाई जाती है स्टार्ट क्वेश्चन की लिस्ट। तो दूसरा होता है कि अनस्टार्ट क्वेश्चन क्या होता है, उसमें देखिए रिटर्न रिप्लाई एक्सपेक्टेड होता है, ओरल नहीं। और वो भी लॉटरी से जब डिवाइड होकर बन गया अनस्टार्ड और स्टार्ड वाला, तो स्टार्ड वाले को ग्रीन पेपर लिस्ट में डाल देंगे और जो अनस्टार्ड है उसको व्हाइट पेपर लिस्ट में डाल देंगे। समझ गए बात को? तो रिटर्न रिप्लाई है तो इसमें तो मतलब सपोज्ड है कि आपके सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस नहीं हो पाएंगे क्योंकि रिटर्न रिप्लाई है, लिखा लिखा है सब कुछ। अब एक ये थर्ड कैटेगरी है short notice question. Short notice question is one that is asked by giving a notice of less than ten days. यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, टेन डेज या लेस देन टेन डेज दोनों कंडीशन हो सकती है। और इसका आंसर चूंकि बड़ा लंबा चौड़ा नोटिस दिया गया है दस दिन के आसपास का कम का, तो ये ओरली देना होता है, बोल के देना होता है। यहाँ पे मेरे नोट्स में क्या लिखा हुआ है, जनरली जो इसका नोटिस पीरियड होता है कितना है, देखिए इक्वल टू और स्मॉलर देन टेन डेज होता है। इसमें देखिए और भी मैंने बताया कि अर्जेंट क्वेश्चन होते हैं, इसीलिए तो आपको शॉर्ट नोटिस पे दिया जा रहा है ना जवाब, वो भी ओरली। तो notice period less than ten days है, और वो लेस देन टेन डेज कितना होगा डिसाइड, ये भी मैंने आपको नोट से बता रहा हूँ। वो डिसाइड जो है स्पीकर करेगा कि सात दिन का टाइम देना है कि पाँच दिन का देना है कि दस दिन का देना है।
तो ये स्पीकर डिसाइड करता है चूँकि टेन डेज या टेन डेज से लेस का है तो इसी को इसीलिए शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन बोलते हैं। तो इससे ये समझ में आता है कि आपके जो स्टार्ट अनस्टार्ट क्वेश्चन हो वो शायद ज़्यादा मतलब उनका नोटिस पीरियड होता होगा। अब लास्ट वाला कैटेगरी एक अलग तरह का है। अभी मैंने जो आपको तीनों बताए ये सारे जो हैं मिनिस्टर से क्वेश्चन पूछने वाले थे, लेकिन एक प्राइवेट मेंबर्स होते हैं मिनिस्टर के अलावा। मिनिस्टर के अलावा कोई भी पार्लियामेंट का मेंबर, चाहे वो रूलिंग पार्टी में हो या ना हो, उससे मतलब नहीं है, रूलिंग पार्टी में भी हो सकता है, वो प्राइवेट मेंबर कहलाता है। तो कभी-कभी ये भी ज़रूरत पड़ती है कि मिनिस्टर नहीं, हम प्राइवेट मेंबर से भी क्वेश्चन पूछें, है ना। ऐसे क्वेश्चन जो प्राइवेट मेंबर से पूछे जाते हैं उसको हम लोग क्वेश्चन टू प्राइवेट मेंबर बोलते हैं। क्वेश्चन कब पूछे जाएंगे प्राइवेट मेंबर से, आप खुद ही सोचिए। मान लीजिए पब्लिक अकाउंट कमेटी है, बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी है। अब पब्लिक अकाउंट कमेटी का जो चेयरमैन है, चेयरपर्सन है, वो तो कोई मिनिस्टर होता नहीं, तो फिर उससे अगर क्वेश्चन पूछो तो प्राइवेट मेंबर से क्वेश्चन हो गया। लेकिन पब्लिक अकाउंट कमेटी के चेयरमैन से आप क्वेश्चन पूछोगे नहीं पूछोगे, कभी कभी तो जरूरत पड़ेगी, तो समझ गए। तो ये जनरली जो ऐसा क्वेश्चन होता है आपका, मतलब प्राइवेट मेंबर से जो पूछते हैं, वो जनरली कोई बिल है, कोई रिजोल्यूशन है, या कोई ऐसा मैटर है जो कि बिजनेस ऑफ द हाउस वगैरह से रिलेटेड है और उसके लिए आपका मेंबर पॉसिबल रिस्पॉन्सिबल है, है ना। पब्लिक अकाउंट कमेटी का एग्जांपल तो बहुत ईजी है, लेकिन मान लीजिए किसी मेंबर पर प्रिविलेज मोशन वगैरह की बात हो रही है तो वो भी रिस्पॉन्सिबल है, तो उससे भी हम लोग क्वेश्चन कर सकते हैं। तो वो क्वेश्चन जो है हम लोग प्राइवेट मेंबर से जो क्वेश्चन करते हैं उस टेक्निक के थ्रू करेंगे। बाकी तीनों जो थे देखिए वो तीनों मिनिस्टर के लिए थे। हाँ, laxmikant में ये बताया है कि फाइनली जो है लिस्ट जो बनती है स्टार्ड क्वेश्चन की, अनस्टार्ड क्वेश्चन की, शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन की और प्राइवेट मेंबर से पूछे जाने वाले क्वेश्चन की। देखिए उन्होंने बोला पहले कि तीन ही तरह के क्वेश्चन, तीन ही तरह के क्वेश्चन होते हैं ना, फिर खुद ही बोल रहे हैं कि चौथा तरह का भी क्वेश्चन होता है, इसलिए मैंने आपको बोला कि वो गलत है। चार तरह के क्वेश्चन होते हैं। एक होता है स्टार्ड, अनस्टार्ड, शॉर्ट नोटिस, ये तीन हो गया मिनिस्टर के लिए। प्राइवेट मेंबर के लिए एक अलग से क्वेश्चन की कैटेगरी हो गई। जो आपके स्टार्ड है मैंने आपको बताया उसके लिए ग्रीन लिस्ट बनती है। जो अनस्टार्ड थे मैंने आपको उसके लिए बताया था कि व्हाइट लिस्ट बनती है। जो शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन है उनके लिए लाइट पिंक कलर का लिस्ट बनता है, और जो आपके प्राइवेट मेंबर से पूछे जाने वाले क्वेश्चन है उसका येलो कलर का लिस्ट बनता है, और ताकि आपस में ये सब डिफ्रेंशिएटेड रह सकें। अब नोट्स से ये डिस्कशन होगा कि क्वेश्चन तो पूछे जा रहे थे और रिक्वायरमेंट थी कि आंसर मिले, लेकिन ये क्या मतलब एकदम मजबूरी है? नहीं। क्वेश्चन ये उठता है कि क्या मिनिस्टर किसी क्वेश्चन को रिजेक्ट कर सकता है? यस, कर सकता है। तो उसके ग्राउंड्स क्या होंगे? वो बोलेगा कि नहीं ये नेशनल सिक्योरिटी के खिलाफ, ऐसे कैसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि हमने गलवान में कितने लोग मारे नहीं मारे, हमने क्या हथियार यूज किए थे, नेशनल सिक्योरिटी का मैटर है, हम आंसर नहीं देंगे। या मान लीजिए पब्लिक ऑर्डर का है, कैसे पूछ रहा हो कि कल को दंगों को हम कैसे बचाएंगे, आज ही आज ही पता चल गया तो दंगे तो भड़क जाएंगे, तो पब्लिक ऑर्डर का इशू है, तो ठीक है। अब ऐसे कंडीशन में जो एमपी है क्वेश्चन पूछने वाला, वो कभी-कभी तो ये बोल सकता है कि नहीं ये तो बेईमानी है, मैलाफाइड है, है ना, मैलाफाइड है, आपने रिजेक्ट जो किया गलत तरीके से, कि ऐसा कुछ क्वेश्चन नहीं उठ रहा था, तो उसमें बहस होगी तो वो बहस कहाँ जाएगी। इसके लिए जो मेंबर है मतलब पार्लियामेंट का, जिसको क्वेश्चन ऐसा पूछना था, जिसको रिजेक्ट कर दिया गया, वो स्पीकर के पास अपना पिटिशन डालेगा और स्पीकर डिसाइड करेगा कि उस क्वेश्चन का आंसर देना है मिनिस्टर को कि नहीं देना है। ऑल्सो ये तो मिनिस्टर ने मना किया था, प्रिसाइडिंग ऑफिसर खुद भी मना कर सकता है, सुओ मोटो है ना, सुओ मोटो मतलब खुद से अपने मन से भी मना कर सकता है कि ये क्वेश्चन नहीं पूछना चाहिए। अगर उसको लगता है कि ऐसा क्वेश्चन जो लोकसभा या राज्यसभा है उसके जो रूल्स होते हैं, प्रोसीजर्स होते हैं उसके चलाने के, उसके खिलाफ है, या कोई और ऐसा ग्राउंड है जो उसको लगता है कि इसके हिसाब से ये चीज़ गलत है, ऐसा क्वेश्चन गलत है, तो वो खुद भी सुओ मोटो मना कर सकता है। अब मैंने आपको बताया कि पहले जो हमने डिस्कशन किया क्वेश्चन आवर, वो तो आपके मेंशन्ड है कि 1800 जो पहले का ब्रिटिश लॉ आया था उस टाइम से निकला हुआ है, तो वो तो आपके हो गया मतलब एक फॉर्मल सेटअप में एक्ट वगैरह के थ्रू बना हुआ है वो सिस्टम, सब कुछ बना हुआ रूल से। नेक्स्ट जो चीज़ है जीरो आवर, वो देखिए इनफॉर्मल मेथड है, ये कोई फॉर्मल डिवाइस नहीं है, नॉट ए फॉर्मल डिवाइस। इसमें क्या होता है कि जैसे ही क्वेश्चन आवर खत्म होता है, usually invoked immediately after the question hour, question hour खत्म हो गया, एक छोटा सा ब्रेक हुआ चाय पानी का, उसमें ये डिसाइड होता है कि अब पूरे दिन का एजेंडा क्या चलेगा, पूरे दिन अब क्या बात करेंगे हम लोग, क्वेश्चन आवर तो पूछ लिया। तो जैसे ही एक घंटा ग्यारह से बारह हुआ तो उस टाइम पे जो ब्रेक जैसा होता है जिस टाइम पे दिन का एजेंडा बनने वाला है, तो उसको जीरो आवर बोलते हैं। ये इंडियन पार्लियामेंट का खुद का इन्वेंशन है, ये कहीं पे लिखा हुआ नहीं है आपके किसी भी रूल वगैरह में, ये एक इनफॉर्मल डिवाइस है, इसलिए ये जो है जीरो आवर, इसमें होता क्या, चलिए आगे वो देखते हैं। देखिए पहले तो वही बता रहे हैं कि unlike the question hour, question hour तो चलिए आपके मेंशन था रूल ऑफ प्रोसीजर में, पहले ब्रिटिश एक्ट वगैरह के थ्रू आया था, रूल वगैरह के थ्रू आया था, लेकिन जो आपका जीरो आवर है किसी रूल्स ऑफ प्रोसीजर में मेंशन नहीं है, इसीलिए एक इनफॉर्मल डिवाइस है, लेकिन फिर भी ये मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट को अवेलेबल है कि इस इनफॉर्मल डिवाइस का यूज़ करके वो जीरो आवर में जबकि एजेंडा बन रहा है पूरे दिन का क्वेश्चन आवर के बाद, वो कुछ ऐसे मैटर्स जो पब्लिक इंपॉर्टेंस के हैं without any prior notice, without any prior notice उसको इनफॉर्मली ऐसे मैटर को उठा सकें। और जीरो आवर कब शुरू होगा आप खुद बताइए, जैसे ही क्वेश्चन आवर खत्म होगा उसी टाइम पे शुरू होगा, कब तक चलेगा खुद बताइए, जब तक एजेंडा दिन का तैयार ना हो जाए कि आज क्या करना है, हमारा रेगुलर बिजनेस क्या होगा हाउस में, उस पीरियड के पहले और क्वेश्चन आवर के बाद आपका जो है ये चलता है जीरो आवर। और इसमें जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो मैटर उठाए जाते हैं, वो उसके लिए कोई नोटिस की रिक्वायरमेंट नहीं होती। अब ये है, in other words the time gap between question hour and agenda is known as zero hour. देखिए ये एक इंडियन इनोवेशन मैंने आपको पहले बताया, तो इंडियन पार्लियामेंट्री सिस्टम में कब से प्रोसीजर फॉलो हो रहा है, 1962 के आसपास, देखिए जवाहरलाल नेहरू के आसपास इस चीज़ की शुरुआत की गई थी। अब मैं नोट से आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ। मान लीजिए, मान लीजिए कि आपका पार्लियामेंट का सेशन चल रहा था, कोई पार्टिकुलर डे था, आपका जो है क्वेश्चन आवर खत्म हो गया और उस उस दिन मान लीजिए कि जीरो आवर नहीं कराया गया, जो आपके स्पीकर हैं उन्होंने बोला कि आज जो है मेरा मन कर रहा है कि जीरो आवर नहीं होगा, तो क्या इसके खिलाफ कोई एमपी आवाज़ उठा सकता है कि नहीं आपको तो करवाना चाहिए? नहीं उठा सकता, क्योंकि ये इनफॉर्मल डिवाइस है, किसी भी रूल वगैरह में कोडिफाइड नहीं है ये, तो स्पीकर की मर्जी है उसकी कराए चाहे नहीं कराए, इनफॉर्मल डिवाइस है।
लेकिन मेन चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो आगे मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, कि कोई एमपी अगर आवाज़ उठाता है कि रूल फॉलो नहीं हो रहा है पार्लियामेंट का, तो उसको क्या बोलते हैं? ऐसे आवाज़ को पॉइंट ऑफ ऑर्डर बोलते हैं। पॉइंट ऑफ ऑर्डर बोलते हैं। यहाँ पे ऑर्डर मतलब क्या है? आपके जो जनरल जो दिनचर्या थी आप उसको फॉलो नहीं कर रहे हैं, और यहाँ पे हम अपना पॉइंट एक मेक कर रहे हैं। We are making a point that you are not following the usual business of the house, usual order of the house, that is called point of order. Order में रखिए, रूल ऑफ प्रोसीजर फॉलो करिए, जीरो आवर लाइए, लेकिन जीरो आवर की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है अगर आपका स्पीकर चाहे तो, क्योंकि इनफॉर्मल डिवाइस है। अच्छा, क्वेश्चन आवर नहीं हुआ तो आवाज़ उठा सकता है कि नहीं उठा सकता? हाँ, तब एमपी आवाज़ उठा सकता है क्योंकि वो कोडिफाइड है, तब वो पॉइंट ऑफ ऑर्डर उठा सकता है, क्योंकि क्वेश्चन आवर तो करवाना पड़ेगा रेगुलर डेज में, किस किस दिन नहीं करवाना है उसकी लिस्ट मैंने आपको बता दी है। देखिए, पॉइंट ऑफ ऑर्डर वही बता रहे हैं, when a member of parliament raises objection that procedures of the house are not going according to the formal rules of the house. क्या कर रहे हो या आप? Formal rules of the house हो जाए, जो रूल लिखा रूल लिखा हुआ है उसको फॉलो नहीं कर रहे हो, गर्मी से हालत खराब, उसको रूल को फॉलो नहीं कर रहा हो, तो फिर आप ये गलत कर रहे हो, तब उस कंडीशन में उसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ ऑर्डर। तो पॉइंट ऑफ ऑर्डर कहाँ पे है? पहले तो ये सुनिए कि आपका जो रूल 377 ऑफ लोकसभा है, है ना, लोकसभा में रूल 377 है, उसमें जीरो आवर में क्वेश्चन उठाने की बात लिखी हुई है, ठीक है। ये, ये नहीं बोल रहा कि जीरो आवर होगा, ये नहीं होगा कि जीरो आवर होगा, लेकिन उसमें कुछ ऐसी कंडीशन है जिस पे आपको वहाँ पे थोड़ी मंजूरी मिलती है रूल 377 में लोकसभा के कि जीरो आवर में क्वेश्चन उठाए जा सकते हैं। ये कोई आपके कोडिफाइड नहीं है लेकिन कि जीरो आवर होगा, लेकिन वो बोला है कि बीच का जो गैप है उसमें क्वेश्चन उठाए जा सकते हैं। उसी तरह राज्यसभा में जो रूल है, रूल नंबर 180 ए है, एक स्पेशल मेंशन रूल होता है, आगे पढ़ाऊंगा मैं आपको स्पेशल मेंशन रूल, उसके अंदर थोड़ी इजाज़त मिल जाती है कि जीरो आवर में क्वेश्चन उठाए जा सकते हैं, लेकिन कोडिफाइड नहीं, याद रखिएगा। Zero hour debates have an element of surprise. Surprise है क्योंकि इसके लिए कोई देखिए प्रायर नोटिस की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो इसमें हमेशा एक सरप्राइजिंग फैक्टर मिलेगा मिनिस्टर को। एक बात मैं फिर से रिपीट कर दूँ, आपको शायद कंफ्यूजन हो रहा होगा, आप सोच रहे होंगे कि आपने तो बोला रूल 377 और फिर 181, 180 ए बोल दिया, फिर आप बोल रहे हो कि कोडिफाइड नहीं है। देखिए रूल 377 और 180 ए जो हैं आपके, इनमें नॉर्मल क्वेश्चन वगैरह पूछने की बात है, लेकिन वहाँ पे कुछ ऐसे ट्वीक हैं कि जिसके कारण आप ज़ीरो आवर में भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। इतनी सी बात है, ज़ीरो आवर अलग से कोडिफाइड नहीं है आपके पार्लियामेंट में। अब आइए हमारे कोर टॉपिक पे जो हमें पढ़ना था, मोशंस। पार्लियामेंट में मोशंस कितने टाइप के होते हैं, क्या होते हैं? पहले तो ये समझिए कि मोशन होता है क्या। मोशन देखिए एक तरह का नोटिस है, एक तरह का नोटिस देना है, और एक ये प्रपोजल है जिसको प्रपोजल को आपको पहले लाना पड़ेगा, उसके बाद ही आप हाउस में कोई मतलब ओपिनियन देख सकते हैं हाउस की, या हाउस कोई डिसीजन ले सकता है। समझ रहे बात को? It is a proposal which is brought before the house to get an opinion of the house और a decision of the house.
इस मोशन के बिना या इस नोटिस के बिना हाउस में, आपके पार्लियामेंट में कोई भी ओपिनियन जनरेट नहीं होती मेंबर्स हैं उनके थ्रू, या कोई भी डिसीजन नहीं लिया जाता उनके थ्रू। तो चाहे वो बिल पास करना हो या कुछ रिजोल्यूशन लेना हो, कुछ भी करना हो, एक मोशन तो लेके आना पड़ेगा उसके लिए। इसीलिए बोल रहे laxmikant क्या बोल रहा है, no discussion on matter of general public importance can take place. अब कुछ क्रिटिकल मैटर वगैरह होगा तो उसमें विदाउट मोशन भी शायद कर सकते हैं, वार छिड़ जाए तो क्या करेंगे, लेकिन कोई जनरल पब्लिक इंपॉर्टेंस का मैटर है तो वो तब तक पार्लियामेंट में डिस्कस नहीं होगा जब तक उसके लिए कोई मोशन नहीं लाया गया। समझ रहे हो बात को? ये एक तरह की चाबी है, डिस्कशन अगर ताला है तो ये उसकी चाबी है। UPSC psc corridor पे एजुकेटर बनना अगर मोटिवेशन है तो आपका लाइक जो है उसका मोशन है। समझ गए? तो मोशन यही होता है कि अच्छा, दूसरी बात कि ये जो मोशन आएगा तो उससे डिस्कशन की शुरुआत होगी, लेकिन ये मोशन किसके पास जाएगा? ये जाएगा प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पास, और अगर वो उस मोशन को अप्रूव कर दे तो उस बात पे डिसीजन, ओपिनियन बनना, कुछ भी होना जो है पॉसिबल है। तो हाउस जो है अपने इसके थ्रू, मोशन के थ्रू क्या करते हैं, अपने डिसीजन और अपने ओपिनियन जो है एक्सप्रेस करते हैं वेरियस इशूज़ पे, या तो उस मोशन को वो जो है अडॉप्ट कर सकते हैं कि ठीक है इस बात की शुरुआत करते हैं, इस बात का डिस्कशन करेंगे, इस बात पे डिसीजन लेंगे, या उसको रिजेक्ट भी कर सकते हैं कि नहीं हम इस बात पे डिस्कशन नहीं करेंगे, है ना। मूव्ड बाय आइदर मिनिस्टर और प्राइवेट मेंबर। याद रखिएगा मोशन को मिनिस्टर भी इंट्रोड्यूस कर सकता है। अब मान लीजिए ना कोई बिल लेकर आए हैं, अब ये मिनिस्टर कई बार बिल, मोस्टली तो मिनिस्टर ही बिल लेकर आते हैं, या बजट लेकर आए हैं, फाइनेंस एक्ट लेकर आए हैं, तो उसके लिए पहले भी मोशन डालना पड़ेगा, तो वो मिनिस्टर करेगा। अब प्राइवेट मेंबर भी अपना बिल लेकर आ सकता है, प्राइवेट मेंबर बोल सकता है कि चलिए इस बात पर डिस्कशन करते हैं, तो प्राइवेट मेंबर भी जो है लेकर आ सकता है मोशन, तो मोशन कोई भी लेकर आ सकता है। अब यहीं से हमारे कोर टॉपिक की शुरुआत होगी कि मोशन के टाइप्स कितने होते हैं, कौन-कौन से होते हैं। जनरली जो मेजर जो कैटेगरी है, मेजर जो कैटेगरी है अंदर आपको कुछ और मोशन में अलग से पढ़ाऊंगा, लेकिन जो मेजर कैटेगराइजेशन है उसके हिसाब से थ्री प्रिंसिपल कैटेगरीज हैं। ये बहुत कॉन्सेप्चुअल चीज़ है, इसके वर्ड में सब कुछ लिखा हुआ है। पहला मोशन है सब्सटैंटिव मोशन, दूसरा मोशन है सब्सटीट्यूट मोशन, तीसरा मोशन है सब्सिडियरी मोशन। लेकिन जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो मैं आपको, आपको समझने के लिए पहले सब्सटैंटिव पढ़ाऊंगा, फिर सब्सिडियरी पढ़ाऊंगा, लास्ट में आपको सब्सटीट्यूट वाला मोशन आपको मैं पढ़ाऊंगा। एक ऐसा मोशन, एक ऐसा प्रपोजल लाना हाउस में जो कि सेल्फ कंटेंड है, मतलब आप जैसे मान लीजिए सिंगल हो तो आप सेल्फ कंटेंड हो, आप किसी पे डिपेंडेंट नहीं हो, आपकी हंसी खुशी जो भी है किसी और पे डिपेंड नहीं करती है, अकेले हो आप, बैचलर हो, तो आप सेल्फ कंटेंड हो और कंटेंट हो। कंटेंट मत लिख देना जीएस में, यहाँ पे सेल्फ कंटेंट लिखना है, मैं इमोशन की बात कर रहा हूँ। तो आप इंडिपेंडेंट हो, तो एक ऐसा मोशन जो किसी और मोशन से जुड़ा हुआ नहीं हो, बिल्कुल इंडिपेंडेंट हो, इंडिपेंडेंट प्रपोजल हो, इसको किसी बात से मतलब नहीं है कि पहले क्या प्रपोजल आया था बाद में क्या आएगा, कुछ नहीं, अकेला आया है वो अकेला जाएगा।
और उसकी एग्जिस्टेंस जो है किसी और प्री एग्जिस्टिंग मोशन पे डिपेंड नहीं करती है। For example no confidence motion. No confidence motion किसी चीज़ से लिंक होकर आता है क्या? किसी मोशन से लिंक होकर आता है कि नहीं? ऐसे ही आ जाता है। मोशन ऑफ थैंक्स है ना, मोशन ऑफ थैंक्स जो प्रेसिडेंट एड्रेस करते हैं तो उसके बाद जो होता है मोशन ऑफ थैंक्स, तो वो भी किसी चीज़ पर डिपेंड नहीं करता। एडज वो करे कि नहीं करे उनकी मर्जी। एडजर्नमेंट मोशन, पार्लियामेंट का जो एडजर्नमेंट होता है आगे पढ़ाऊंगा, ये सारे जो हैं इंडिपेंडेंट हैं, सेल्फ कंटेंट हैं, इनकी किसी और से लिंकिंग नहीं है। और ये laxmikant बताते हैं कि जनरली जो है बहुत इंपॉर्टेंट मैटर से डील करते हैं। मैंने जो आपको एग्जांपल बताया उसके अलावा laxmikant आपको बताते हैं, जैसे मान लीजिए कि प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट करना है या फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर का जो देखिए रिमूवल करना है, तो ये सारे सब्सटैंटिव मोशन है। ये बड़े बड़े मोशन होते हैं, इंडिपेंडेंट मोशन होते हैं। मैंने आपको बोला था कि दूसरा मैं पढ़ाऊंगा तो पलट के laxmikant से दूसरे तरीके से पढ़ाऊंगा, सब्सिडियरी मोशन पढ़ाऊंगा। क्यों? सब्सटैंटिव को मैंने इंडिपेंडेंट बोला, सब्सिडियरी जो है वो इंडिपेंडेंट नहीं है, इसी को मैं इसीलिए जो है सेकंड नंबर पे पढ़ाऊंगा। एक ऐसा मोशन जो खुद में इंडिपेंडेंट नहीं है और इसकी कोई इंटरलिंकिंग है किसी प्रीवियस मोशन पे, उसको सब्सिडियरी मोशन बोलते हैं। Its existence depends on a pre existing motion. इसको समझाने के लिए मेरे नोट्स में बहुत अच्छा तरीका बताया गया है, यहीं से आपका कॉन्सेप्ट अच्छा क्लियर होगा, laxmikant से नहीं होगा। सुनिए, आपको पता होगा कि बिल पास करने के दो तीन स्टेज होते हैं। पहला स्टेज होता है इंट्रोडक्शन, फिर होता है कंसिडरेशन, नंबरिंग कर देता हूँ ना, इंट्रोडक्शन, अरे अरे हाँ अब ठीक है, पहला स्टेज होता है इंट्रोडक्शन, दूसरा होता है उसको फिर कंसिडरेशन, और तीसरा जो स्टेप होता है कि चलिए इसको पास किया जाए ना, बिल को पास किया जाए। ये तीन हो गए आपके मोशन। सोचिए, पहले जो है मैंने बिल को इंट्रोड्यूस किया तो पहला मोशन लेकर आया कि बिल बी इंट्रोड्यूस। पार्लियामेंट में मैंने जाके बोला let's introduce the bill, bill be introduce, this is our motion, first motion हो गया। अब आप खुद बताइए, बिल इंट्रोड्यूस हुआ तभी तो वो कंसिडरेशन के लिए जाएगा, और कंसिडरेशन के लिए फिर एक मोशन लेना पड़ेगा, तो वो हो गया एक की bill be taken for consideration second motion. आप खुद बताइए, bill be taken for consideration is not it dependent on bill be introduced in the parliament. So that is why bill must be taken for consideration और bill should be taken for consideration motion is the subsidiary motion of this introduction motion. समझ गए? फिर बाद में जब जो कंसिडर भी हो गया तब उसको पास करने के लिए एक मोशन लेकर आए, तो ये जो थर्ड वाला है ये भी एक सब्सिडियरी मोशन है। अब आपका जो है कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अब laxmikant की बात सुनते हैं। इनका कहना है कि ऐसा मोशन सब्सिडियरी मोशन जो कि खुद में एक उसका मीनिंग नहीं है, देखिए डिफिकल्ट बना दिया ना, और वो जो है can not state the decision of the house without reference to original motion और प्रोसीडिंग्स ऑफ द हाउस, वही बात है, डिफिकल्ट बना दिया है। और इसके भी तीन टाइप बताएं, ये अच्छी बात है कि आपके जो सब्सिडियरी मोशन उसके तीन टाइप हैं। एक होता है ancillary motion, it is used as the regular way of proceedings with various kinds of business. जो वेरियस काइंड्स ऑफ बिजनेस हैं आपके हाउस के, उनके रेगुलर प्रोसीडिंग के लिए यूज किया जाता है एंसिलरी मोशन। एंसिलरी का मतलब यही होता है कि आसपास के सारे काम करना।
सुपरसीडिंग मोशन क्या होता है? It is moved in the course of debate on another issue and seeks to supersede that issue. कोई नया इशू लेकर आए, पहले से जिस पे बात चल रही थी, और बोला कि वो जो बात चल रही थी वो बात बंद कर दीजिए, ये बात लेकर आई, तो रिलेशन हो गया, तो आपका सब्सिडियरी तो हो गया, लेकिन सुपरसीड कर रहा है, पहले वाले को बंद करके नए वाले को चलाना है। फिर होता है amendment. It seeks to modify और substitute only a part of the original motion. In fact आपके किसी ये बिल में भी अमेंडमेंट होता है ना, वो, वो भी देखिए एक सब्सिडियरी मोशन है, क्योंकि बिल पहले आ गया था, अब उसी में अमेंडमेंट करना तो उसके लिए मोशन लाना है, समझ गए। तो ये जो है एंसिलरी मोशन, पहला वाला जो है regular various kind of business के लिए होता है, प्रोसीडिंग के लिए। दूसरा सुपरसीडिंग किसी को रिप्लेस करने के लिए होता है। और अमेंडमेंट क्या करता है, एक पार्ट को ही सब्सटीट्यूट करता है, इसीलिए अमेंडमेंट, अमेंडिंग होता है ना, बदलाव करना। तो सुपरसीडिंग जो है पिछले वाले को सुपरसीड कर देता है, अमेंडमेंट जो है थोड़ा सा पार्ट उसका जो है तब्दील करता है ओरिजिनल मोशन का, समझ गए। थर्ड अब सुन लीजिए, सब्सटीट्यूट मोशन, नाम ही सब कुछ है। मान लीजिए कि समवन, एक किसी ने मूव किया मोशन कि एक बिल को पास करना चाहिए, है ना, लेकिन उसको जो है काउंटर करने के लिए किसी ने एक नया मोशन किया, उसने बोला कि बिल को जो है क्या करना चाहिए, ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के बाद पास भेज देना चाहिए, सीधा पास नहीं करना चाहिए। तो ये क्या सब्सटीट्यूट मोशन नहीं है? पहले वाले में ये बात हो रही थी कि बिल को सीधा पास कर दिया जाए, वो मोशन था, लेकिन एक नया मोशन ये आता है कि नहीं, पहले वाले मोशन को चेंज कर दीजिए, बिल को ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के पास भेजिए, थोड़ा अच्छे से उसको समझें। तो ये एक तरह का अल्टरनेटिव है, सीधा मत, सीधा मत पास करिए। तो अगर मान लीजिए सरकार ने साथ दे दिया और बोला कि ठीक है चलिए ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी को भेजते हैं, तो आपका जो पिछला नॉर्मल पास करने वाला बिल था वो मोशन बंद हो जाएगा, और ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के पास जाने वाला जो था वो मतलब ले लिया जाएगा, एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। तो एक तरह का क्या हो गया, सब्सटीट्यूट मोशन हो गया या एक अल्टरनेटिव मोशन हो गया। तो वही बता रहे हैं कि if adopted by the house it supersedes the original motion. अब यहाँ से मिलता जुलता है सुपरसीडिंग मोशन भी, है ना, मिलता जुलता है तो कोई बात नहीं है, इतना चलता है। अब नेक्स्ट टॉपिक आता है क्लोजर मोशन। क्लोजर मोशन क्या होता है? जैसे आप प्यार में क्लोजर लेने के लिए तलाश में लगे हो ना, आज तक क्लोजर नहीं मिल रहा, लेकिन पार्लियामेंट में क्लोजर मोशन दिया जाता है। अब लाख डिस्कशन चल रहा था, क्लोजर नहीं मिल रहा था, जिंदगी में परेशानी थी। पार्लियामेंट में मान लीजिए किसी मैटर पे बहुत ज़्यादा डिस्कशन चल रहा था, डिबेट चल रहा था, लोग परेशान हो गए, बोले कि cut short the debate, just pass the bill, okay, don't give a damn. तो to cut short the debate on a matter before the house, अगर ये मोशन आपका अप्रूव हो जाता है तो आपका क्या किया जाएगा, जो डिबेट चल रहा था उसको बंद कर दिया जाएगा, छोड़ो डिबेट, सीधा वोटिंग कराते हैं, चर्चा क्यों करेंगे, है ना, वोटिंग कराते हैं, और जो मैटर को जो है वोट के लिए भेज दिया जाता है। और इसीलिए क्लोजर मोशन के आपको बताया गया है आपको पहले कि फोर काइंड्स होते हैं, आपने ये पढ़ा होगा। एक तो होता है सिंपल क्लोजर, इसमें ये होता है कि एक मेंबर जो है मोशन मूव करता है, है ना, कि मैटर जो है बहुत डिस्कस हो गया, अब प्लीज़ इस पर वोट कर दीजिए, ये होता है सिंपल क्लोजर। दूसरा होता है क्लोजर बाय कंपार्टमेंट्स। ये क्या होता है, in this case the clause of a bill और lengthy resolution are grouped into parts before the commencement of the debate. बता रहा हूँ, the debate covers the part as a whole and entire part is put to vote. What is that? मान लीजिए एक बिल है, उसमें जो है कई पार्ट हैं, यहाँ पे एक पार्ट में मान लीजिए कि तीन इशूज हैं, दूसरे पार्ट में मान लीजिए कि चार इशूज, पाँच इशूज, छः इशूज, सात इशूज कुछ भी हैं, तीसरे पार्ट में मान लीजिए कि इतने सारे इशूज हैं, राइट। तो हम क्या करेंगे कि आपके क्लोजर बाय कंपार्टमेंट में क्या करेंगे, हम जो है इसको एक वन टू थ्री को अलग अलग डिस्कस नहीं करेंगे, पूरा एक कंपार्टमेंट बना देंगे, उसको डिस्कस करेंगे। फिर इतने सारे जो यहाँ पे देख रहे हैं इसको अलग अलग इश्यूज को अलग अलग डिस्कस नहीं करेंगे, पूरे को कंपार्टमेंट बना देंगे, अलग अलग डिस्कस नहीं करेंगे, एक ही साथ डिस्कस करेंगे। फिर देखिए थर्ड स्टेप पे यहाँ कंपार्टमेंट बना दिए। अब इस पर खुद सोचिए आपकी डिबेट छोटी नहीं हो जाएगी, आपको जो पूरा ये सारा डिस्कशन करना पड़ता, अब आप एक कंपार्टमेंट डिस्कस करोगे उसके बाद इस पर आ जाओगे, फिर दूसरा कंपार्टमेंट डिस्कस करोगे इस पर इससे आ जाओगे, तो डिस्कशन कट शॉर्ट हो गया, राइट, कट शॉर्ट हो गया और बिल जो है जल्दी पास होगा। तो इसी को बोलते हैं क्लोजर बाय कंपार्टमेंट। आप कंपार्टमेंटलाइज कर दीजिए चीज़ों को और जल्दी जल्दी डिस्कस करके डिबेट करके क्या करिए, देखिए the debate covers the part as a whole and the entire part is put to vote. इसको डिस्कस किया, इसको डिस्कस किया, इसको डिस्कस किया, तीन डिस्कशन किए, उसके बाद पूरे को जो है वोट के लिए डाल दिया। ये नहीं कि एक एक में घुस घुस के डिस्कशन किया। अब एक होता है कंगारू क्लोजर। कंगारू क्लोजर में क्या होता है, under this type only important clauses are taken up for debate and voting and the intervening clauses are skipped and over and taken as pass. ये क्या होता है, मान लीजिए इस एक बिल है उसमें इतने सारे क्लॉजेज हैं, मैंने आपको दिखा दिया, ठीक है, इतने सारे क्लॉजेज हैं, लेकिन मान लीजिए कि ये जो रेड वाला है वो इंपॉर्टेंट क्लॉज नहीं है, इंपॉर्टेंट क्लॉज बस इतने हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्लॉज बस इतने हैं जो आपको ग्रीन वाला दिखा रहा हूँ। तो पार्लियामेंट क्या करेगी, कंगारू क्लोजर में कंगारू उछलता है ना अपने कदमों पे, बीच की ज़मीन छोड़ देता है, बीच की ज़मीन टच नहीं करता। तो हम क्या करेंगे, इसको डिस्कशन करेंगे, इसको करेंगे, इसको करेंगे, ये सारे को इग्नोर कर देंगे, है ना। फिर जाके यहाँ पे ग्रीन वाले को डिस्कशन करेंगे, फिर ये तीन ग्रीन वाले जो इसको डिस्कशन करेंगे और बोलेंगे कि हमने जो इंपॉर्टेंट वाले हैं वो तो डिस्कस कर लिए हैं, अब पूरे को जो है मिला के पास कर देते हैं। तो ये होता है कंगारू क्लोजर। लास्ट में होता है क्या, बड़ा डिफिकल्ट सा टर्म है, गला काटने वाला टर्म, ये होता है जिलोटिन क्लोजर, है ना। आपको पता होगा ना फ्रांस वगैरह में क्या करते थे, ये किसी का जो है बंदे का यहाँ पे मतलब इस इंसान बनाता, उसको क्या करते थे, उसको सुला देते थे, ये इंसान सो गया और यहाँ पे जो है एक दराती लगा के उसका क्या करते थे, सीधा यहाँ से गला कटक देते थे, ना। तो उसी को बोलते जिलोटिन। तो जिलोटिन क्लोजर क्या हुआ, it is one when the undiscussed clause of a bill और a resolution are also put to vote along with the discussed ones due to want of time as the allotted for the discussion is over. अब टाइम दिया हुआ था यहाँ पे आपको लिमिटेड पाँच मिनट, अब आप उसमें डिस्कशन किया, आपने आपको करने थे हज़ार टॉपिक का डिस्कशन और आपने डिस्कशन किया उसमें से मान लीजिए कि सिक्स हंड्रेड टॉपिक का, लेकिन चूंकि टाइम तो कम हो गया है ना, टाइम तो कम हो गया, आपके पाँच मिनट में हज़ार का डिस्कशन करना था, आपने सिक्स हंड्रेड का ही किया, पाँच मिनट इलैप्स हो गया, तो अब क्या करोगे, फोर हंड्रेड जो बच गए थे उनको विदाउट एनी डिस्कशन आप जो है वोटिंग करवा दोगे, सीखा कि बकवास नहीं करते हैं, वोटिंग करते हैं, जिलोटिन करते हैं, इसका जो है गला काटो और आगे निकल जाओ। तो this is called guillotine closure, मतलब आपने उसको देखा भी नहीं है ना, टाइम की कमी के कारण उसने आपको फट से उसको जो है कट शॉर्ट करके निकल गया। तो आशा है कि आपको जो है क्लोजर मोशन समझ में आ गए होंगे।
नेक्स्ट है प्रिविलेज मोशन। इसके बारे में सुना होगा आपने, पार्लियामेंट्री जो प्रिविलेजेस होते हैं उनका जो ब्रीच होता है उसके बारे में है ये। इसका काम क्या होता है, ये देखिए किसी मिनिस्टर के खिलाफ जो है प्रिविलेज मोशन लाया जाता है। प्रिविलेज मोशन क्या है? Motion introduce by any MP, कोई भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इंट्रोड्यूस कर सकता है अगेंस्ट एनी मिनिस्टर। ये बोल के एलिगेशन ये डालेगा कि आपके जो मिनिस्टर हैं, जो मिनिस्टर जो हैं उन्होंने पार्लियामेंट्री जो प्रिविलेजेज हैं, जो, जो स्पेशल राइट होती है, मैं आपको अलग से बताऊंगा, यहाँ पे नहीं है ना, उसको इन्होंने उसका ब्रीच किया। कैसे ब्रीच किया है? या तो उन्होंने हाउस के सामने झूठ बोला है कुछ ऐसा, लाइंग बिफोर द हाउस, या फिर इन्होंने कुछ डिस्टॉर्टेड फैक्ट दिए हैं, मिसलीडिंग फैक्ट दिए हैं। जैसे स्मृति ईरानी के खिलाफ जो है रोहित वेमुला वाले केस में, मतलब वहाँ पे स्मृति ईरानी कुछ बोला था कि लोगों ने बहुत ज़्यादा देर तक जो है रोहित वेमुला को घेर के रखा था, तो इसके खिलाफ जो है लोगों ने पार्लियामेंट में उनके खिलाफ प्रिविलेज मोशन लेकर लोग आए थे। तो यही है, it is moved by a member when he feels that a minister has committed a breach of privilege of the house और one or more of its members, या तो पूरे हाउस का उन्होंने ब्रीच ऑफ प्रिविलेज किया है या किसी मेंबर या एक से ज़्यादा मेंबर का उन्होंने ब्रीच ऑफ प्रिविलेज किया है by doing what, withholding facts, है ना, फैक्ट छुपाना, या गिविंग रॉन्ग मतलब झूठ बोलना, या डिस्टॉर्टेड फैक्ट्स। ये सारी हरकतें अगर करोगे तो आपका जो है प्रिविलेज मोशन वो लाया जा सकता है, और अगर आपके स्पीकर ने उसको एक्सेप्ट कर लिया तो उस पर वोटिंग कराई जाएगी, सब कुछ होगा आगे। Its purpose is to censor the concern minister. Censor मतलब डांटना उसको कि ये क्या कर रहे हो ये। तो ये कंसर्न मिनिस्टर जो होता है उसको सेंसर करना इसका पर्पस होता है। सेंसर का मतलब यहाँ पे डांटना होता है। मुझे लगता है कि गर्मी बहुत ज़्यादा है, ठीक है, तो बत्तीस मिनट का लेक्चर हो गया, मैं इसको यहीं पे रोकूंगा। नेक्स्ट लेक्चर में जो है हम पूरा इस चीज़ को ख़त्म कर लेंगे, आपके जो प्रोसीडिंग है हाउस के, उसके क्या तरीके होते हैं, डिवाइसेज होते हैं, बाकी आके सारे जो प्रिविलेजेज हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में फिनिश कर लेंगे। बस वो भी thirty two thirty five minutes का लेक्चर होगा। चलिए, अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब तो ज़रूर करिए चैनल को। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।